मॉर्निंग। हम ट्रेट पर्सपेक्टिव बेस्ड पर्सनालिटी की थेरीज देख रहे थे। गॉर्डन अल्पोर्ट की थेरी जो हमने देखी थी कार्डिनल ट्रेट और सेंट्रल ट्रेट वाली। अभी big five factor model of personality देखते हैं। OCEAN जिसका निमोनिक है O C E A N OCEAN याद रखिए। हम कौन कौन से फैक्टर्स है इसमें ओ फॉर सी और ई ए एन ये कौन से फाइव फैक्टर्स है ये देखेंगे हम। Big Five Factor Model is one of the person, uh, personality theories based on the trait perspective to study personality. ये थ्योरी भी ट्रेट पर्सपेक्टिव बेस्ड ही है। रॉबर्ट मैकेरे एंड पॉल कॉस्टे ने ये पर्सनालिटी की थ्योरी डेवलप की थी। उन्होंने ये एक्सप्लेन किया और बताया है कि पर्सनालिटी के फाइव मेजर फैक्टर्स होते हैं। According to them, personality traits are considered as basic tendencies that are rooted in biology and that interact with external influences including culture in shaping the skills, habits, tastes and values of the individuals. इनका ऐसा मानना है ये दोनों को रॉबर्ट मैकरे और पॉल कोस्टा का कि जो पर्सनालिटी के ट्रेट्स होते हैं बेसिकली ये हमारी बायोलॉजी में रूटेड होते हैं जो हमारे जो हमारा बायोलॉजिकल इनेट होता है। और जो बायोलॉजिकल फीचर्स हमारे होते हैं फिर उस उस पर माहौल का क्या असर पड़ता है एक्सटर्नल क्या इन्फ्लुएंसेस आते हैं वो सब वो दोनों मिलाकर और हम जो कल्चर है या इन्वायरमेंट है वो वो और हमारी बायोलॉजी बायोलॉजिकल फीचर्स वो या बायोलॉजिकल प्रॉपर्टीज़ आप बोल सकते हैं। तो ये हमारी स्किल्स को हमारी हैबिट्स हमारे टेस्ट और हमारी वैल्यूज़ को शेप करते हैं। तो कौन कौन से पांच मेजर फैक्टर्स है चलिए देखते हैं। First one is openness to experience. O for openness to experience OCEAN हमने इसका निमोनिक देखा था याद रखिए आप इसे। Openness to experience is a trait related to appreciation for art, emotion, adventure, unusual ideas, creative creativity, imagination, curiosity and variety of experience. जो ओपननेस टू एक्सपीरियंस किसी की पर्सनालिटी में दिखाई देता है ये जो ये फैक्टर अगर किसी की पर्सनालिटी में होता है तो क्या होता है वो लोग आर्ट से बहुत लगाव उन लोगों को होता है ड्राइंग म्यूज़िक और whatever the type of art किसी भी आर्ट से उनको लग, लगाव होता है। इमोशन इमोशनल चीज़ों पे ज़्यादा ये फोकस करते हैं जैसे शेर व शायरी वगैरह हो गई एडवेंचर पसंद करते हैं नए नए आइडियाज़ उनके माइंड में आते हैं काफ़ी क्रिएटिव होते हैं ये लोग। इमेजिनेशन पावर काफ़ी हाई होता है इनका क्यूरोसिटी होती है कि इनके अंदर चीज़ों को जानने की नई चीज़ों को एक्सप्लोर करने की समझने की।
और बहुत सारे एक्सपीरियंसेस ये लाइफ में हासिल करते हैं। People who are open to experience are curious, imaginative and creative, whereas those who are less open to experience are non-creative and lack aesthetic sense. जो लोग ओपन टू एक्सपीरियंस लोग होते हैं वो काफ़ी क्यूरियस होते हैं, इमेजिनेटिव होते हैं, क्रिएटिव होते हैं, जबकि जो लेस ओपन टू एक्सपीरियंस होते हैं वो नॉन क्रिएटिव होते हैं और एस्थेटिक सेंस उतना नहीं होता उनमें। जो जमालियाती हिस्स जिसको बोलते हैं, खूबसूरती को महसूस करने की, इस चीज़ों को, चीज़ों के नेचर को समझने की जो आपका सेंस होता है और किसी की खूबसूरती को रियलाइज़ करना, किसी की खूबसूरती को सेंस करना, वॉट एवर, आइदर नेचर, फैब्रिक, मतलब आइदर नेचर, आइदर मटेरियल या ह्यूमन ब्यूटी, ब्यूटी, किसी भी तरह की जो एस्थेटिक है, इनका ये एस्थेटिक सेंस काफ़ी अच्छा होता है ओपन टू एक्सपीरियंस लोगों का। नेक्स्ट वन है conscientiousness. Conscientiousness is a trait showing tendency to display self-discipline. It is related to the way in which people control, regulate and direct their impulses. ये खासियत जिन लोगों, ये खासियत एक्चुअली डिसिप्लिन से रिलेटेड है, जिसकी वजह से लोग काफ़ी रेगुलर होते हैं, अपनी पंक्चुअल होते हैं, उनको अपने इमोशंस को, अपने भाव को और सेंटिमेंट्स बोले आप उसको, या फिर जो भी जो एक इंसान के अंदर अपने डिज़ायर्स को, अपने इम्पल्सेस को कंट्रोल ये कर पाते हैं। हाँ, people having high conscientiousness are well organized, responsible, dependable, hardworking, whereas people having low conscientiousness are organized, irresponsible, spontaneous and careless. जो लोगों में हाई कॉन्शियसनेस होता है वो वेल ऑर्गेनाइज्ड होते हैं, रेस्पॉन्सिबल होते हैं, ज़िम्मेदार होते हैं, चीज़ों को काफ़ी अच्छे तरीके से करते हैं, ऑर्गेनाइज्ड मैनर में करते हैं, डिपेंडेबल, हार्ड वर्किंग होते हैं, जबकि जिनके अंदर ये खासियत नहीं होती वो काफ़ी ही इररिस्पॉन्सिबल होते हैं, कोई ज़िम्मेदारी का एहसास नहीं होता उसमें। स्पॉन्टेनियस होते हैं, अचानक से कोई भी चीज़ करना, अचानक से कुछ भी प्लान करना, गैर इख्तियारी जज्बात आते हैं, उनके कंट्रोल नहीं होता उनको अपने इमोशंस पर और अपने डिज़ायर्स पर, और काफ़ी केयरलेस होते हैं। Extraversion, extraversion is a trait characterized by breadth of activities and energy creation from external means. जो भी एक्सटर्नल मीन्स से आपको इंस्पिरेशन मिलता है और उसके अंडर में जितनी भी एक्टिविटीज़ आती है वो, वो करने वाले वो एक्स्ट्रावर्जन में ही आते हैं।
People having high extraversion are talkative, enthusiastic, open minded, sociable, assertive and courageous. जो एक्स्ट्रावर एक्स्ट्रावर्जन होते हैं लोग, वो काफ़ी टॉकेटिव होते हैं, बहुत बातूनी होते हैं, पुरजोश होते हैं, एंथुजियास्टिक होते हैं, किसी भी चीज़ करने का जोश और जज्बा उनके अंदर होता है। ओपन माइंडेड होते हैं, सोशेबल होते हैं, काफ़ी ही सोशल होते हैं, असर्टिव होते हैं, करेजियस होते हैं, करेज से किसी भी चीज़ को फेस करते हैं, करेज से डिसीज़न लेते हैं, असर्टिव होते हैं, ख़ुद के लिए आवाज़ उठाना जानते हैं। On the other hand, people having low extroversion are less talkative, shy, alone and less involved. और जबकि जो लोग एक्स्ट्रावर्ट नहीं होते हैं या लो एक्स्ट्रावर्जन होते हैं, ये कम बात करते हैं, शर्मीले होते हैं, अकेले तन्हा रहना पसंद करते हैं, लोगों के साथ में ज़्यादा मिक्स नहीं होते। फोर्थ वन ए से agreeableness. The agreeableness is a trait showing an ability of an individual to get along with people and concern for social harmony. ये वो खासियत है जो इंसान को दूसरे लोगों के साथ में मिलाती है, दूसरों के साथ में मिक्स करती है। और ये सोशल हारमोनी पे जो समाजी हम आहंगी होती है, समाजी मेल जोल होता है, मिलाप होता है, एकता होती है, समाजी एकता आप जिसको बोल सकते हैं, इस पे ये लोग बिलीव करते हैं, इसके लिए ये लोग फ़िक्रमंद होते हैं। People having high agreeableness are kind, loving, caring, friendly and cooperative. जो लोग गो में हाई एग्रीबलनेस होती है वो काफ़ी काइंड होते हैं, लविंग होते हैं, केयरिंग होते हैं, फ्रेंडली होते हैं, कोऑपरेटिव होते हैं, सोशेबल होते हैं। वो सामाजिक एकता पे बिलीव करते हैं, उसके लिए कंसर्न होते हैं, तो जाहिर सी बात है वो लविंग रहेंगे, केयरिंग होंगे वो और फ्रेंडली होंगे, कोऑपरेटिव होंगे, तभी ये पॉसिबल हो सकता है। जबकि जो लोगों में एग्रीबलनेस लो होती है वो काफ़ी अनकोऑपरेटिव होते हैं, किसी के हेल्प करना, किसी को कोऑपरेट करना पसंद नहीं करते, जेलस होते हैं, किसी की कामयाबी देख नहीं पाते, हॉस्टाइल होते हैं एंड आर्ग्यूमेंटेटिव होते हैं, बस बहस करने की उनके अंदर आदत होती है, काफ़ी रैश होते हैं। लास्ट वन फिफ्थ जो है neuroticism. Neuroticism is a trait showing the tendency to experience negative emotions such as anger, anxiety और डिप्रेशन। जो लोग न्यूरोटिक होते हैं, न्यूरोटिसिज्म के ट्रेट जिनमें होते हैं, ये वो उनके काफ़ी निगेटिव इमोशंस दिखते हैं, जैसे गुस्सा हो गया, बेचैनी हो गई, डिप्रेशन हो गया, इस तरह के इमोशंस उनमें दिखाई देते हैं। People having high neuroticism are anxious, depressed, irritable, fearful, impulsive, angry and unstable. जो लोगों में न्यूरोटिसिज्म के ट्रेट हाई होते हैं वो काफ़ी एंशियस, बेचैन रहते हैं, डिप्रेस रहते हैं, जनरली छोटी छोटी बातों पे दुखी होते हैं, डिप्रेस रहते हैं। देखिए, टेंशन और डिप्रेशन में फ़र्क है, स्ट्रेस और डिप्रेशन में फ़र्क है। डिप्रेशन आप जो मूड स्विंग्स हैं रोज़ाना इंसान की ज़िंदगी में आते हैं, हम उसको डिप्रेशन नहीं बोल सकते कि कोई कोई बात हो गई, आपको किसी आपके कलीग ने कुछ कह दिया, आपको बुरा लग गया, अभी आप एक कोने में बैठे हो, आप खामोश बैठे हो, आपकी किसी से बात करने का दिल नहीं हो रहा, आपने दो दिन खाना नहीं खाया, इट्स नॉट डिप्रेशन. डिप्रेशन वो होता है जो छः महीने से लगातार चला आ रहा है, एक ही जैसी कैफियत लगातार चली आ रही है, ये उदास है, आप किसी से बात करना पसंद नहीं करते, आपकी खाने की रूटीन चेंज हो गई है, आपकी स्लीपिंग रूटीन चेंज हो गई है, आप इन्वॉल्व होना बंद कर दिया है, आपने लोगों से मिलना जुलना बंद कर दिया है और ये लगातार छः महीने से चला आ रहा है, तभी हम उसको डिप्रेशन लेबल कर सकते हैं। ठीक है, तो जो न्यूरोटिसिज्म ट्रेट वाले लोग होते हैं वो फियरफुल होते हैं, चीज़ों को लेके, ज़िंदगी को लेके काफ़ी डर होता है उनके अंदर, ये गुस्से वाले होते हैं और अनस्टेबल होते हैं, कोई स्टेबिलिटी किसी चीज़ को लेके परसिस्टेंसी उनके अंदर नहीं होती है, कोई चीज़ वो टिक के लग के कर भी नहीं पाते हैं। People having low neuroticism are balanced, calm and stable. जबकि वो लोग जिनके जिनमें न्यूरोटिसिज्म का ट्रेट कम होता है वो काफ़ी बैलेंस्ड होते हैं, काम होते हैं और स्टेबल होते हैं। तो अभी नेक्स्ट वीडियो में हम मेज़रमेंट ऑफ Personality देखेंगे। Personality की हमने ट्रेट थ्योरी और टाइप थ्योरी दोनों ही देखी। अब आप लोगों ने अच्छे से टाइप और ट्रेट का डिफरेंस समझ लिया होगा कि ट्रेट जो पर्टिकुलर आपके जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, जैसे वो ऑनेस्ट है, वो लॉयल है, वो ओबीडियंट है, वो लविंग है, वो केयरिंग है, तो ये आपके ट्रेट्स हो गए। और जो पर्टिक एक पूरा आपका एग्रीगेशन सॉरी जो पूरा होता है आपका कि एक्सट्रोवर्ट है, उसमें बहुत सारे ट्रेट्स आपके आ गए कि बहुत ज़्यादा बात करता है, सोशल है, करेजियस है, असर्टिव है, तो ये एक्सट्रोवर्ट टाइप हो गया Personality का, इंट्रोवर्ट टाइप हो गया Personality का। तो होपफुली आपको ये सभी अच्छे से समझ आ गया होगा। अब नेक्स्ट वीडियो में हम मेज़रमेंट ऑफ Personality देखेंगे। Have a good day.